नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel trade with Ronik. चलिए दोस्तों, आज की शुरुआत करते हैं। आज का जो शेयर है वो है Signet industry limited. Signet industry limited के बारे में बात करने से पहले अगर अभी तक आपने अपना चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को बजाना बिल्कुल ना भूलिए। तो आज 30 दिसंबर है और लाइव मार्केट ओपन है, तो अभी दिन के 12:30 बज रहे हैं, मार्केट ओपन है। तो इस सिग्नेट के अंदर अब मुझे लगता है जो मूवमेंट जो बन रहा है इस टाइम पे चार्ट पे, इसके डेली चार्ट पे, मुझे लगता है कि अब इसमें बाइंग का मौका आ चुका है। अब ये सही समय से बाय करने का। तो उससे पहले समझते हैं सिग्नेट के बारे में, उसका फाइनेंशियली समझेंगे और सिग्नेट का काम क्या है वो समझेंगे और बेसिकली किस वेंचर में कंपनी वो समझेंगे। तो सबसे पहले आप अगर वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया तो पहले वीडियो को लाइक कर लिया और वीडियो पूरा देखना बिल्कुल ना भूलिए। तो प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिएगा तो समझेंगे क्यों एनालाइज करने के लिए पहले हमारे को मोटा मोटा ओवरव्यू देना पड़ता है। जितना शॉर्ट ओवरव्यू होता है कि भाई आप तक जो डिलीवरी मैं करना चाहता हूँ वो आप तक समझ आ रहा नहीं आ रहा, बस मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से आपको मोटा मोटा ओवरव्यू करता हूँ, बाकी मैं पूरी डीपली एनालाइज करता हूँ। उसके बाद ही कुछ शेयर के अंदर कोई वीडियो बनाता हूँ, वो अपलोड करता हूँ, क्योंकि टारगेट हिट ना होने के बाद भी लॉस होगा तो आपका ही होगा, तो मेरे को भी लॉस होगा साथ साथ, तो आपका प्रॉफिट होगा तो मेरे को भी प्रॉफिट होगा। तो इसी तरह अपना सहयोग और प्यार देते रहिए और मैं आपको आने वाले टाइम पे अच्छे से अच्छे रिटर्न वाले शेयर देता रहूँगा और डे बाय डे आपकी कैपिटल को ग्रोथ करने के लिए जो मेरे से पॉसिबल होगा मैं आपको 100% डिलीवर करूँगा। तो चलिए दोस्तों शुरुआत करते हैं। तो Signet Industries Limited का काम देखते हैं। पहले सिग्नेट करते क्या, देखिए सिग्नेट के तीन वेंचर में चलते थे। सिग्नेट के नाम से सौरभ शक्तिमान के नाम से इनका वेंचर है और लॉजिक के नाम से इनका, यानी कि जो ब्रांड के नाम होता है, ब्रांड जो नाम चलता मार्केट में, उस नाम से सौरभ शक्तिमान, लॉजिक और सिग्नेट। तो बेसिकली ये काम क्या करते हैं, ये किसान जो इक्विपमेंट यूज़ होता है, ये देख रहे हैं इस तरह के इक्विपमेंट जो फार्मिंग में इक्विपमेंट ये यूज़ होता है, इसका मैन्युफैक्चर करती है। क्रेट्स का मैन्युफैक्चर करते हैं, कुर्सी, चेयर्स और प्लास्टिक चेयर्स, इस तरह के इक्विपमेंट का। ये देखिए ये शावर के जो इक्विपमेंट होता है उनका जो खेती के अंदर जो यूज़ होता है ज़्यादातर उनका इक्विपमेंट का मैन्युफैक्चर कंपनी करते हैं। पाइपिंग का जो फार्मिंग में यूज़ होता है एग्रीकल्चर में, उनका देखिए सौरभ शक्तिमान के अंदर इनका माइक्रो ये देखते हैं, ये जैसे कि माइक्रो जो होते हैं ना आपको ऑर्गेनिक खेती के लिए चाहिए होता है, उसके लिए ये बनाते हैं। सौरभ शक्तिमान के नाम से मैन्युफैक्चर करते हैं। लॉजिक के नाम पे इनके, लॉजिक के नाम पे सिग्नेट के इनके चेयर ये देखेंगे आपको, स्टूल चेयर, इस तरह के मैन्युफैक्चर कंपनी करती है। तो मैंने कंपनी के तीन सेगमेंट है, यानी तीन ब्रांडिंग के नाम है सिग्नेट के। तो बेसिकली उसके अंदर सौरभ शक्तिमान, लॉजिक और सिग्नेट। सिग्नेट के अंदर चेयर आती है और सौरभ शक्तिमान में जो एग्रीकल्चर का जितना भी प्रोडक्ट प्रोडक्शन होता है उसका पीवीसी पाइपिंग और फिटिंग ये देखें आप सबने सौरभ शक्तिमान के नाम से। और लॉजिक के अंदर इनका क्या आता है, बास्केट्स हो गई, सील एंड ये सब चीज़ें लॉजिक के अंदर ये बनाते हैं। तो बेसिकली आपको मोटा मोटा ओवरव्यू अब समझ आ गया होगा कंपनी काम क्या करती है, तो ये आपको एक्सप्लेन हो गया। काफ़ी अच्छा कंपनी का पोटेंशियल है और मार्केट में आने वाले टाइम पे इनकी डिमांड डेफिनेटली, इसकी डिमांड कभी खत्म नहीं होती है। बास्केट के हमें डेली चेयर डेली नीड्स में बास्केट, चेयर और पाइपिंग की ज़रूरत पड़ती है, पीवीसी पाइपिंग की ज़रूरत हमारे को पड़ती है, क्योंकि हमारे को कोई भी हमारे को कुछ भी कराना है, यानी कि कुछ भी हम लोग करते हैं तो यानी कि हमारे घर में वाटर सप्लाई की फिटिंग होगी तो उसमें पीवीसी पाइपिंग का यूज़ तो होगा ना, तो इनका काम तो कभी ख़त्म नहीं होगा, जब तक धरती है जब तक इनका काम चलता रहेगा। तो हमारे को इस तरह से वेंचर प्रोडक्ट को समझना चाहिए, इस तरह के प्रोडक्शन ये लोग, इस तरह के प्रोडक्ट भी ये लोग डिज़ाइन करते हैं। तो बेसिकली आप समझते हैं कि डेली न्यूज़ के प्रोडक्ट, डेली यूज़ के प्रोडक्ट भी डिज़ाइन करते हैं। तो बेसिकली कंपनी का वेंचर काफ़ी अच्छा, कंपनी का प्रोडक्शन काफ़ी अच्छा, कंपनी का वर्किंग काफ़ी अच्छा है। तो आप समझते हैं इसके अंदर चलता क्या है, प्लास्टिक के फैक्टर में सारा काम करती है। और चलते हैं इसके अंदर चल क्या रहा है वो देखिए, कंपनी कब से इंडिया में है, ठीक है ना, और ये 1985 कंपनी है, ठीक है ना, Signet industry limited और other electrical power generation company, ये पावर जनरेशन के अंदर भी है। तो इनका बेसिकली क्या है ये सब चीज़ें, तो आज इसके अंदर देखते चल क्या रहा है। तो अभी ये 3.5% तेज़ी के साथ ट्रेड कर रहा है मार्केट के अंदर आज के दिन में। ये देख सकते हैं 12:30 बज रहे हैं, 12:23 हो रहे हैं। तो आज ये ओपन होता 43 रुपये 35 पैसे पे, हाई मारा 46 रुपये 75 पैसे का, लो मारा 42 रुपये 85 पैसे का। 52 हाई है 64 रुपये 35 पैसे का, 52 लो है 25 रुपये का। 5 दिन के अंदर अभी तक इसने हमारे को रिटर्न दिया 0.78, 5 दिन से चला ही नहीं है शेयर। 1 मंथ के अंदर अभी तक ने 20% रिटर्न दिया हमारे को। 6 मंथ के अंदर अभी तक इन्हें माइनस में 11% रिटर्न दिए हैं, यानी लास्ट 1 मंथ से ही शेयर के अंदर मूवमेंट देखने को मिल रहा है। और ईयर टू डेट के अंदर अभी तक ना 72% रिटर्न दिया पॉजिटिव में। अब इसके अंदर देखते हैं इसके अंदर और क्या पॉजिटिव साइन है। तो इसके अंदर देखते पहले सबसे पहले इसकी शेयर होल्डिंग पैटर्न देते हैं। प्रमोटर की होल्डिंग है इसके अंदर 72.56% और पब्लिक की होल्डिंग है 27.44%। तो देखिए इसके अंदर एक इंडिकेशन है, Q2 का जब रिजल्ट आया था तो उन्होंने प्रमोटर ने अपनी होल्डिंग इंक्रीज करी है, देख सकते हैं आप 72.52 से बढ़ाकर प्रमोटर ने होल्डिंग कर दिया 72.56%। तो Q2 के रिजल्ट के अंदर जो उनका Q2 का रिजल्ट आया था सितंबर सेकंड क्वार्टर का जो अर्निंग्स शेयर उन्होंने शो करी थी उसके अंदर उन्होंने प्रमोटर की होल्डिंग भी इंक्रीज करके बताई है। तो अब चलते हैं इसके अंदर इसका थोड़ा फाइनेंशियली समझ लेते हैं उससे चार्ट पे जाने से पहले। तो Signet industry limited BSE NSE दोनों पर ट्रेड करती है। इसका मार्केट कैप है 132 करोड़ का, स्टॉक पी चल रहा है 9.18, स्टॉक ROCE चल रहा है 12.5%, बुक वैल्यू 64 रुपये 5 पैसे की है और रिटर्न ऑफ इक्विटी ROE 6.47% और फेस वैल्यू इसकी 10 रुपये की है। डिविडेंड कंपनी ने अभी तक दिया है 1.11%। अब इसके अंदर इंडिकेशन क्या है, कंपनी का ट्रेड जो बुक वैल्यू के ट्रेड पे कर रहा है 0.7% बुक वैल्यू टाइम्स पे ट्रेड कर रहा है शेयर। अब इसके अंदर Q2 के रिजल्ट देख लेते हैं थोड़ा सा मोटा मोटा ओवरव्यू एक्सप्लेन करने के लिए थोड़ा सा हमारे नॉलेज के अकॉर्डिंग। तो इसका देखिए सेल होती है सितंबर Q2 के अंदर 2021 के अंदर इसकी सेल हुई है 204 204 लाख की, और इनका प्रॉफिट आता है ऑपरेशन प्रॉफिट 14 लाख का, नेट प्रॉफिट आता है इनको 1.71 लाख का, और इनका EPS होता है 0.60। और जून क्वार्टर में इनकी सेल थी 180 लाख की, और ऑपरेशन प्रॉफिट था 14.01 और ऑपरेशन नेट प्रॉफिट था इनका 1.04 और EPS था इनका 0.35। तो जून क्वार्टर से इनकी सेल में भी डबल ग्रोथ देखने को मिली, EPS में ग्रोथ देखने को मिली और इनका प्रॉफिट भी तो वो भी डबल देखने को मिला है। तो ये इस तरह की क्वार्टर जून क्वार्टर वाइज चेक करेंगे तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट है। अब ईयर वाइज देखने चलते हैं तो ईयर के अंदर सितंबर 2020 के अंदर इनकी सेल थी 181.61 लाख की और ऑपरेशन प्रॉफिट था इनका 14 लाख का, नेट प्रॉफिट था इनका 1.34 लाख का और EPS था 46। तो EPS में तो 15% की ग्रोथ देखने को मिली है, वहीं नेट प्रॉफिट में भी इनको 20% की ग्रोथ देखने को मिली है। वहीं सेकेंडली इनको इनकी सेल में काफ़ी अच्छा इजाफा देखने को मिला है, 40% का इजाफा देखने को मिला सेल में। ईयर ईयर वाइज भी इजाफा देखने को मिला है, क्वार्टर क्वार्टर वाइज भी इजाफा देखने को मिला है सेल के अंदर। तो सबसे अच्छा इंडिकेशन किसी भी कंपनी के अंदर उसकी सेल होती है, तो सेल में इंप्रूवमेंट देखने को मिली है। सेल के साथ साथ कंपनी अपने अपने धीरे धीरे अपने अपने प्रोडक्शन को बढ़ाएगी, धीरे धीरे अपनी सेल को बढ़ाएगी, धीरे धीरे कंपनी प्रॉफिट में आएगी। तो प्रॉफिट में आएगी तो हमारे जो EPS है, EPS में ग्रोथ देखने को मिल रही है आपको। देखिए ईयर ईयर वाइज देखेंगे तो 46 था तो 60 आया, और क्वार्टर क्वार्टर में देखेंगे डबल ग्रोथ देखने को मिली EPS में। तो ये काफ़ी अच्छा इंडिकेशन है कि कंपनी के EPS में ग्रोथ देखने को मिली है, अर्निंग पर शेयर में ग्रोथ देखने को मिली है, बहुत काफ़ी अच्छा इंडिकेशन होता है। अब चलते इसके अंदर चल क्या रहा था, इसका मैंने डेली चार्ट ओपन करा, डेली चार्ट पे एक इंडिकेशन दिख रहा है। तो ये देखिए मैं थोड़ा सा ना लॉन्ग पर्पस के ट्रेड से ही बताऊंगा, आप इसको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड भी करेंगे तो ये शेयर आपको अपने 52 हाई तोड़ेगा आने वाले 3 महीने के अंदर, ये 70 तक के लेवल दिखाएगा आने वाले 3 महीने के अंदर। पर अभी जो टारगेट दे रहा हूँ वो 20 आपको 15 से 20 दिन का टारगेट दे रहा हूँ। क्यों दे रहा हूँ 15 से 20 दिन के? जो आज के दिन पर मूवमेंट मिला देखने को कि हैवी वॉल्यूम के साथ आज के दिन ये बाइंग हुई है यहाँ पे, और ये जो कैंडल जो बनी है यहाँ पे, जो इन्वर्टेड हैमर जो कैंडल बन रही है आज के दिन में, तो इंडिकेशन दे रही है तेजी का। तो तेजी के इंडिकेशन के साथ हमें भी तेजी के साथ पार्टिसिपेट करना चाहिए, क्योंकि जो इसमें आज ब्रेकआउट हो देखने को मिला ये अपने 200 दिन के एवरेज मूव के अप ट्रेंडिंग पे गया आज के दिन पे शेयर। तो 200 दिन के एवरेज मूव के अप ट्रेंडिंग पे गया शेयर, तो इसलिए इसमें इतने वॉल्यूम के साथ बाइंग देखने को मिली। तो हमारे को क्या करना है, इसके अंदर आपको स्टॉप लॉस रखना है, 40 के स्टॉप लॉस से बाय करना है। कितने के स्टॉप लॉस से बाय करना है उसको 40 रुपए के स्टॉप लॉस से बाय करना है। तो यहाँ से जो पहला टारगेट है ये कैंडल इसका हर्डल है, तो यहाँ से जो पहला टारगेट है 48 का, जैसे 48 को तोड़ेगा तो यहाँ से दूसरा टारगेट आएगा 53 का। 53 का क्यों? क्योंकि ये अपने देखिए यहाँ पे देखिए MACD थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ मैं आपको। देखिए किस तरह से MACD पे स्लाइटली अप ट्रेंडिंग आ चुकी है, वॉल्यूम देखिए कितना, और कैंडल देखिए इन्वर्टेड हैमर, पूरी इन्वर्टेड हैमर कैंडल बन रही है। अगर ये आज 45 पे भी क्लोज मारता तो कल के दिन इसमें तेजी देखने को जरूर मिलेगी आपको, क्योंकि जिस तरह से फर्मेंट हुई है, ये देखिए किस तरह से आज इसने कल के ही दिन में टच होकर हमारा आज इसने 200 डेज की EMA को मूविंग एवरेज को क्रॉस करके बैठा है। देखिए तो ये देखिए अब RSI इसका 60 के पास चला चुका है, तो इंडिकेशन है तेजी के। तो तेजी में हमें पार्टिसिपेट करना चाहिए। जिस तरह से मार्केट का ट्रेंड है, कल के दिन मार्केट डेफिनेटली निफ्टी हाई चलेगा। तो देखिए ये देखिए आज के दिन जैसे इस टेरिटरी में आने वाला शेयर, तो जैसे इस टेरिटरी के अंदर शेयर आ गया तो शेयर के अंदर जब टेरिटरी ये वाले आएगा तो यहाँ के बाद जो कैंडल दिख रही है ये 48 का जैसे लेवल तोड़ेगा कि 40 लेवल के 48 के बाद इसमें नए हाइस देखने को मिलेंगे आपको। तो 48 के बाद इसके अंदर आपको देखने को मिला जो कैंडल है इस एरिया के अंदर ट्रेड आएगा शेयर। तो ये जो कैंडल है 55 की, ये देखिए 48 पे एक कैंडल जैसे क्रॉस करेगा तो ये जो कैंडल है 50, 55, 55 तक की। तो मेरा दूसरा टारगेट है 53 का, तीसरा टारगेट है 55। तो इस एरिया के अंदर शेयर आने को तैयार बैठा हुआ है और डेफिनेटली इस एरिया के अंदर आएगा। जैसे ही कैंडल क्रॉस करेगा अपना 48 को जैसे तोड़ेगा, इसमें और भी अप बाइंग देखने को मिलेगी और नए लेवल इसमें 15 से 20 दिन के अंदर ये 55 तक देखने को मिलेगा आपको शेयर। तो पहला टारगेट हमारा 48 का, दूसरा टारगेट 53 का, तीसरा टारगेट 55 का। 40 के स्टॉप लॉस से बाय करिए। थोड़ा सा हम वीकली चार्ट भी दिखा देता हूँ मैं आपको। तो आपको बस पेशेंस का होल्ड रखना, हर कॉल हमारी उसके लिए होती है, क्या बोलते हैं, होल्डिंग के पर्पज होती है। देखिए ये जो कैंडल बनी हुई है वीकली चार्ट पे, ये 64 तक की बनी हुई है और मैंने 70 तक के टारगेट देना आने वाले 3 महीने के अंदर 70 तक का टारगेट भी हिट होंगे इसके अंदर। तो ये जो कैंडल बनी हुई है ये 58 तक की कैंडल है। तो इस कैंडल को क्रॉस करा, इस वीक की कैंडल को क्रॉस करेगा तो इस सेकंड वीक पे तो आएगा ये कैंडल। तो जैसे सेकंड वीक पे आएगा तो डेफिनेटली इसमें और भी अप बाइंग देखने को मिलेगी और ये शेयर के अंदर और वॉल्यूम के साथ बाइंग देखने को मिलेगी। तो आपको 40 के स्टॉप लॉस से बाय करना, पहला टारगेट 48, दूसरा टारगेट 53, तीसरा टारगेट 55। इन तीन टारगेट के बाय करिए, पेशेंट होल्ड रखिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर फॉरवर्ड करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much for watching this video.